इस सफ़ेद कलर की दिखने वाली चीज़ से आपके आम के छोटे छोटे फल झड़ करके नहीं गिरेंगे। इसके अलावा आपका आम का पौधा फलों से भर जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो आइए इस वीडियो में जानेंगे आखिर ये सफ़ेद कलर की दिखने वाली चीज़ है क्या। इसके अलावा इस चीज़ को हम अपने आम के पौधे में कैसे यूज़ करेंगे, कितनी क्वांटिटी में यूज़ करेंगे, ये सब हम वीडियो के आखिर में जानेंगे। स्वागत है आपका Farming Tips यूट्यूब पर। दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को एक बार लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिएगा। फ्रेंड्स, आप में से ज़्यादातर लोगों की शिकायत रहती है कि सर हमारे आम के पौधे पर फूल भी अच्छे से आ रहा है, उस पर फल भी छटने लगे हैं, लेकिन वो फल झड़ करके गिरने लगे हैं। ज़्यादातर लोगों की यही समस्या रहती है। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा फर्टिलाइज़र share करने वाला हूँ, एक ऐसी चीज़ share करने वाला हूँ, उस चीज़ से आपके आम के छोटे छोटे फल झड़ करके नहीं गिरेंगे, पौधे पर अधिक संख्या में फल बने रहेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, तो सबसे पहला काम आपको जो करना है आम के पौधे में, वो है फ्रेंड्स आम के पौधे की चारों ओर मिट्टी की गुड़ाई। सबसे पहले हमने यहाँ पर एक खुरपी ली हुई है और खुरपी की मदद से आप लोग इस तरीके से आम के पौधे के चारों ओर मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर देंगे। अगर गार्डन टूल है तो सबसे अच्छी बात है। गुड़ाई से मतलब है हमारा यहाँ पर जो इसमें आप खरपतवार देख पा रहे हैं, घास फूस देख पा रहे हैं, इसे आपको निकाल देना है। इस तरीके से आप जो है गुड़ाई कर देंगे हल्की फुल्की, और इसमें जितने भी वीड्स वगैरह हैं, खरपतवार है, उसे आपको निकाल करके फेंक देना है, क्योंकि ये खरपतवार मिट्टी की एनर्जी को बेकार में ही वेस्ट करते हैं। उसके बाद आपको जो है प्योर डिकम्पोज्ड गोबर खाद लेनी है। हमने यहाँ पर जो है प्योर डिकम्पोज्ड गोबर खाद ली है। ये जो आप गोबर खाद का चॉकलेटी कलर देख पा रहे हैं, अगर आपका गोबर खाद का चॉकलेटी कलर है तो आप लोग समझ जाइए वो प्योर डिकम्पोज्ड गोबर खाद है। और इस तरीके से आप लोग अपने आम के पौधे की चारों ओर गोबर खाद को अच्छे से डाल देंगे, बिखेर देंगे। इस तरीके से आप लोगों को अपने आम के पौधे के चारों ओर गोबर खाद डाल देनी है। हमने यहाँ पर गोबर खाद जो है डेढ़ किलो ली हुई है और इस तरीके से आम के पौधे के चारों ओर आप गोबर खाद डाल देंगे। इससे हमें यह फ़ायदा होगा, हमारे आम के पौधे को भरपूर मात्रा में न्यूट्रिएंट्स मिलते रहेंगे, पोषक तत्व मिलते रहेंगे। उसके बाद आप लोगों को लेनी है ये सफ़ेद कलर की दिखने वाली चीज़, ये है फ्रेंड्स चूना।
जिसे हम अपने घरों को पोतने में यूज़ करते हैं। ये फ्रेंड्स वही चूना है और ये आपको लेना है लगभग 100 ग्राम। और उसके बाद आपको एक बकेट में तीन लीटर पानी लेना है। पानी आपको ताज़ा लेना है, फ्रेश लेना है। और उसके बाद आपको चूना लेना है और उस चूने को आप लोग तीन लीटर पानी में डाइल्यूट होने के लिए, मिक्स होने के लिए छोड़ देंगे लगभग एक दिन के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, एक दिन बाद मिलते हैं। तब तक जो हमारा चूना है वो पानी में अच्छे से डाइल्यूट हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये एक दिन बाद की अपडेट है, ये एक दिन बाद की शूटिंग है। और ये देखिए, जो हमारा चूना था वो पानी में अच्छे से डाइल्यूट हो गया है, मिक्स हो गया है। जो सफ़ेदी थी वो अच्छे से पानी में मिक्स हो चुकी है, डाइल्यूट हो चुकी है। अब आप लोग इसे अपने आम के पौधे में यूज कर सकते हैं। इससे हमें यह फ़ायदा होगा, जो हमारे आम के छोटे-छोटे फल हैं वो झड़ कर के नहीं गिरेंगे। तो इस तरीके से आप लोग अपने आम के पौधे के चारों ओर इस फर्टिलाइज़र को अच्छे से डाल देंगे। इस फर्टिलाइज़र से आपके आम के पौधे के जो छोटे-छोटे फल हैं वो झड़ कर के नहीं गिरेंगे, पौधे पर ज़्यादा से ज़्यादा फल लटने लगेंगे। तो इस तरीके से आप लोग जो है अपने आम के पौधे के चारों ओर इस चीज़ को अच्छे से डाल देंगे। तो हमने यहाँ पर अपने आम के पौधे में इस फर्टिलाइज़र को अच्छे से डाल दिया है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप लोग अपने आम के पौधे से छोटे-छोटे फलों को झड़ने से, गिरने से बचा सकते हैं इन उपायों को अपने आम के पौधे में करके। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स, आप लोग इस वीडियो को एक बार लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए, जिससे अन्य फ्रेंड्स भी इस वीडियो का लाभ उठा सकें और वो लोग भी अपने आम के पौधे से छोटे-छोटे फलों को झड़ने से, गिरने से बचा सकें। तो आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.